तमस्कार जनतंत्र टीवी देख रहे हैं आप आपके साथ में हूँ संतोष खंगवार, पुलिटन की श्वात करेंगे राज्श के मुखमन्प्री भूपेश बगेल एक दिवस्ति ये दोरे पर बस्तर पहुचे सियम ने यहां कि जनता को कई परियोशनाओं की सौगाथ दी सियम बगेल या विविन कारिक्रों में शामिल होने के साथ ही च्विराग परियोशना का शुवारम करेंगे प्रदिश्ट के बस्तर संभाग और अन जिलों में चुराग परियोशना का शुवारंबो मुकमन्प्री ने किया है इस परियोशना के तैद बस्तर संभाग की युवाओं को इस योशना से जोड़कर उन्हें खेती किसानी से संबंदित कोशल उन्यन का प्रसिक्षन देना है इसके लाबा राज के 4 लाख किसान परिवारों को इस परियोशना से जोड़कर उनका उत्पादन समुहू बनाने की योशना भी इस चुराख परियोशना में शामिल है सियम आस्था निकुंजो सियान वाटिका पहुँचकर ब्रद जन्नों से मुलाखात की इसके लिए फीजियो थेरेपी केंद्र के साथ ही फीजियो थेरेपी और वील का भी शुवारम किया है इसके लाबा जिला प्रशासन ने शहर में वर्किंग वुमेन के लिए बनाए गए हॉस्टल का भी लोकारपण मुखमनप्री ने किया हमारे बस्तर में कोई चीज की कमी नहीं है यहां क्या नहीं होता धान तो होता ही है रागी कोदो कुटकी काजू हरा बहरा बावन प्रकार के लगून पज तिखूर चार चिरवजी इमली महुआ टोरा सब तो यहां होता है लेकिन उसे रेट नहीं मिलता कीमत नहीं मिल पाती कार कम था जहां सत्रह सौ किसान के ब्यालीस सो एकड जमीन उन किसानों को वापस कर दी ते यह काम पूरे हिंदूस्तान में किसी राज्य में नहीं हुआ केवल बस्तर में हुआ केवल 36 गड़ में हुआ है लेकिन तमाम परसानियों के बावजूद भी यह सरकार किसानों की सरकार है आदवासियों की सरकार है नौजवानों की सरकार है हमारे माताबहनों की सरकार है और हर इस्टिती में ये सरकार किसानों के साथ खड़ी है लाक अरंगे के बाद भी समर्तन मुल्य में हम धान करीदी कर रहे हैं और इनपूर्ट सबसिडी नौ हजार रुपया दे रहे हैं जैसे 24 अभी का रहे थे कि हम 25 अरुपया में धान करीदे तो भारत सरकार को परसानी हो गई कि आप एक रुपया में ज्यादा नहीं दे सकते अभी भी हम लोग धान करीदी में बड़ा अरंगा कि कि आप बोनस नहीं दे सकते आप आप उसना चावल जमा नहीं कर सकते आपको बारदाना नहीं भी सकता अच्छतिसगर्ड के मुकमंत्री भुपेश वगेल अपने एक दिवस्य दोरे पर वस्तर पहुचे यहां जगदलपूर में सीम ने लोगों को कई परियोशनाओं की सौगाद दी साथी परियोशनाओं के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि बस्तर में शुरू कोई भी योशना हमेशा सफल रही है जीवन में बदलाओं के लिए चुराग योशना आई है इसके साथ साथ सबसे बड़ी योशना है चिराग जो दस्तर और सर्विजा संभाग से बारा जिला वो और दूसरा मुंगेली और जीवन में बदलाओं के लिए चिराग योशना है हमारी तैयारी पूरी है और जैसे पिछले समय सभी 10 नगर निगम जीते थे उसे प्रजार से यह नगरी निकाय चुनाओं भी हम जीते हैं अच्छतिस गड़ में धान खरीदी शुरू होने वाली है धान खरीदी से पहले मुक्मंत्री भुपेश बगेल ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को चुठी लिखी है सियम ने चुठी के जरीए बारदानों की कमी को लेकर प्रधान मंत्री को अवगत कराया है भगेल ने अपनी चुठी में लिखा है कि राच में इस साल 105 लाख टन धान खरीद का लक्ष रखा गया है इसके लिए 5,25,000 गठान बारदानी की आवशक्ता है रोजाना 10,000 जूट बारदानी की आवशक्ता होती है लेकिन अब तक केवल 86,856 गठान नए जूट बारदाने प्राप्थ हुए है ऐसे में बारदानी की कमी हुई तो धान खरीदी प्रभावित हो सकती है अचतिस गठ में 20 दिसंबर को नगरिये निकाय चुनाओ होंगे इसके लिए 1,000 मतदान केंद्र बनाए जाएंगे इस बार चार नगर निगम सहित 15 शहरों में नई सरकार को चुना जाना है इसके लिए राच निर्वाच्वन आयोक ने इसकी घुशना कर दी है इसके साथ भी आचार सहिता भी लागू हो गई है नवा रायपूर स्थित आयोक कारियाले में राच निर्वाच्वन आयोक तो ठाकूर राम सिंग इसकी आद्वकारी घुशना की है राच निर्वाच्वन आयोक तो ठाकूर राम सिंग ने बताया चार निगम पांश नगर निगम पालिका चार नगम पंचायत के अलाबा 17 वार्डों में उपचुनाओं होंगे चुनाओं में नोटा का प्राबधान लागू रहेगा उपचुनाओं के लिए 37 केंद्र बनाए जाएंगे जिला निर्वाशन अद्वकारी का लेक्रेट 27 तो बाच्चन जारी करेंगे हर बार की तरह इस बार भी चुनाओं बैलिट पेपर से होंगे दस जिलों में पंद्र नगरिये निकाओं में आम चुनाओं होंगे जिनमें से चार नगर पालिका निगमों बीरगाओं भिलाई भिलाई रिसाली शामिल हैं पाच नगर पालिका परशदों में सारंग्ठन बैकुंटपूर शिबपूर चर्च जामुल खैरागड शैनगर पंचायते प्रेमनगार मारो नरहरपूर कोटा भैरमगड और भोपाल पत्नम में चुनाओं होंगे और गर्यावन में भाजपा युवा मोर्चा लगतार प्रदेश्व सरकार के खिलाफ धरना और विरोध प्रदश्वन कर रहा है जुला द्यक्ष योगी राज माखन कश्वप के नित्वत में युवा मोर्चा ने नह 130 को जाम कर दिया प्रदेश्व सरकार के जनगोशनापत में बिरोजगारी भत्ता 25 सो रुपय मासिक देने का बादा भूल जाने और युवा भाई वहनों के साथ छलावा करने को लेकर बगेल सरकार को युवा मोर्चा घेर रहा है प्रकांकेर में कोईली बेडा श्यत्र की समस्याओं के निराकन के लिए शासन प्रशासन गंभीर हो गए अति दुरगम और सम्विदन श्यत्र होने और चिला मुख्याले में कारेलीन कारिकम में होने वाली कटनाईयों और प्रतिनिद्यों की मांग और आम जनता की सुवदाओं को देखते हुए कलेक्टर श्यंदन कुमार ने कोईली बेडा में विकास खंड इस्थर के अलग-अलग विभागों के कारियालों को अपने आदेश तक इस्थाई कुप से रहना सुनिश्वित करना और कारेदाइनी दाइत्यों को निर्वहन करने हेतू निर्देश्वित किया गया है कि अनुरूर क्लेक्टर शाप के द्वारे जो एक आदेश जारी किया गया है कि जो कोईली बेडा मुख्याला है वहाँ पर आलेडी जन्पतकारेयले बना हुआ है वहाँ पर एक एडिसनल सीवो एडिसनल भीवो सिनियर एगरिकल्चर के अधिकारी इस प्रकार से उद्यान पंचायतों की लोगों के निराकरन सुनवाई करेंगे और उनको प्रसासनिक अधिकार भी दिये गए है कि आम जनताओं की जो चोटी-चोटी समस्या है उसका वहीं पर इस्तार पर बैट करके उन्थर निराकरन कर सके तो कली एक आदिस जारी वाजिला प्रसासन के द्वार पर अमबिकापूर के शास्किये शराब दुकानों में मिलाबटी शराब मिलने की शकायत मिली है जिस पर आबकारी विभाख की बिलासपूर उदन दस्ता टीम ने गंगापूर शराब दुकान में चापे मारी कर मिलाबटी शराब को पकड़ा है इस कारवाई से शराब करने के बज़ाए आखे मूंद कर बैठे हैं इधर लगातार हो रही शास्किय शराब दुकानों में मिलावट की सूचना पर बिलासपुर की ओड़न दस्ता टीम ने एक बड़ी कारवाई को अंजाम दिया हुआ है हमने यहां की बीजी भी होना था कमिशनर साफ यह से तो बीजी अटेंड की और रूटिन जांच में आए दुकान की सिकायत थी एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें मदीरा में मिलावट करते हैं पानी मिलाते हैं और अपने कुछ लोग काम करते हैं यहां हमको मिला सुबे सुबे के टाइम तो ज्यादा मात्रा मिलावट को नहीं मिला लेकिन वो एसी बलाइक का आड़ बोतल हमको मिला हुआ मिला उसने हम जब किया है और इसमें विभागी कारवाई हो गया नेयलाय में चलान प्रेट पूट अबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए स डाउनलोड कीचे जवनातंत्र टीवी अप को जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और अप स्टोर पर अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें